नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mavani. I hope you all are doing good. आज हम Electoral Bond scheme के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। It's going to be an in depth analysis. एक एक चीजों को हम गहराई से समझने का प्रयास करने वाले हैं। अभी Supreme Court of India ने Electoral Bond scheme पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है। क्या है यह डिसीजन? ये जो सिस्टम है, ये जो स्कीम है, क्या क्या फॉल्ट्स हैं इस स्कीम में, इसको हम समझेंगे। इसके साथ Electoral Bonds के साथ जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को हम डिस्कस करेंगे और जो आर्ग्यूमेंट्स हुई है ना कोर्ट्स में, उसको भी हम देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, मेरा मानना यह है कि सबसे पहले तो हमें तीन एक तीन ऐसी चीजें हैं जो मेरे ऑब्जर्वेशन हैं। ये तीन चीजों को जब तक हम चेंज नहीं करेंगे तब तक जो black money का इश्यू है, जो लैक ऑफ Transparency का इश्यू है, जो एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट नहीं होती है पॉलिटिक्स में, ये सारे इश्यूज जो हैं वो चलते ही रहेंगे। क्या है ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स? नंबर वन जो है वो ये है, आज भी कम टैक्स पे करना, जितना आपको पे करना है उतना न पे करना। Let's say कि आपको इस साल एक हजार रुपए या फिर let's say दस हजार रुपए जो है वो टैक्स में पे करने हैं, लेकिन कोई ऐसे स्मार्ट तरीके ढूंढे जाते हैं जिनसे आप क्या करेंगे कि आप दो हजार रुपए ही टैक्स पे करेंगे। और ऐसी एडवाइस देने वाले let's say जो सीएज होते हैं इनको काफी ज्यादा स्मार्ट माना जाता है और हमारे देश के बहुत सारे ऐसे लोग जो हैं वो इसी स्मार्टनेस को अच्छा भी मानते हैं। टैक्स ना पे करना, दैट इज कंसिडर्ड स्मार्ट। और क्योंकि लोगों की ये डिमांड है, ये कल्चर का पार्ट है, तो जो एडवाइजर्स हैं, टैक्स एडवाइजर्स, वो भी आपको ऐसे ही रास्ते दिखाते हैं और जो सरकार है वो भी कुछ ऐसी ही स्कीम्स, ऐसे ही लॉज बनाती हैं कि लोग जो है वो इस प्रकार से थोड़े बहुत खुश रहें। फिर कुछ जगहों पर जब रेड्स कंडक्ट की जाती हैं तो we know के दस करोड़ रुपए मिले हैं तो फिर पांच करोड़ दिखाए जाएंगे, बाकी के जो पांच करोड़ है उसमें से एक बहुत बड़ी कट जो है वो चढ़ावे में यानी कि करप्शन में चली जाएगी। तो इस प्रकार की चीजें जो हैं वो चलती रहती है। और फिर ये पैसे कहां पर पहुंचते हैं? पॉलिटिकल पार्टी के पास पहुंचते हैं, क्योंकि जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं उनके पास ये अधिकार है कि वो किस अधिकारी को किस पोस्ट पर बैठाएं। ट्रांसफर और ये सारी चीजें जब आपके हाथ में है, जब पॉलिटिशियंस के हाथ में है, तो आप ऐसे पपेट्स को बिठा सकते हैं जो इस प्रकार की चीजें करें, जो इस प्रकार की रेड्स कंडक्ट करें और उसमें से एक जो पैसा आएगा, एक चंक आएगा, वो आपकी पार्टी में डिपॉजिट होगा और फिर पार्टी जो है वो ये देखेगी कि भाई ये बंदा जो है वो तो एक साल के अंदर सौ करोड़, दो सौ करोड़, दो हजार करोड़, दो लाख करोड़ रुपए जो हैं वो पार्टी में ऐड करवा रहा है, तो ये तो हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर है। देखा, इस प्रकार से पूरी सिस्टम जो है वो जुड़ी हुई है। इसी के साथ साथ ये हमारी ही चॉइस है कि हमें आज भी क्रिमिनल बैकग्राउंड वाले बाहुबली टाइप जो लोग हैं वो हमें काफी ज्यादा पसंद आते हैं।
और ये जब मैं कहता हूं कि हमें काफी ज्यादा पसंद आते हैं तो ऐसा बुरा मत लगाइएगा, हम सब इसका पार्ट हैं। अब देखिए हमारी जो पार्लियामेंट है, हमारे जो एमपीज हैं, बहुत सारे ऐसे रिपोर्ट्स अवेलेबल हैं। हमारे एमपीज और एमएलएज को देख लीजिए और देखिए कि कैसे क्रिमिनल बैकग्राउंड वाले लोग जो हैं वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो अगर इस प्रकार के लोग जो हैं वो सत्ता में आएंगे, इस प्रकार के लोग हमारे जनप्रतिनिधि बनेंगे, तो what we can expect from them? ये तो गलत चीज करेंगे ही, और गलत चीजों से जो उनके पास कैश आएगा, जो पैसा आएगा, अगेन इलेक्शन जीतने के लिए आपको पैसे चाहिए। इस प्रकार की पूरी सिस्टम है। आप कितने भी अच्छे हैं, कितनी भी आपकी नॉलेज है, राइट, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। भले ही पर्सनली आपके पास पैसा ना हो, आपके अंदर ये ताकत होनी चाहिए कि आपको बहुत बड़ा फंड मिले। तो ये फंड देने वाले लोग जो हैं वो क्या देश सेवा के लिए ही फंड दे रहे हैं? नो, ये फंड आपको इसलिए भी दे रहे हैं ताकि जब आप पावर में आए तो आप कुछ ऐसे चीजें बनाएं, आप कुछ ऐसे लॉज बनाएं, आप कुछ ऐसे सिस्टम्स बनाएं जिससे उनको फायदा हो। आज वो पांच करोड़ रुपए रोकेंगे, जब आप सत्ता में आएंगे तो फिर वो मीन्स पांच करोड़ रुपए आप में इन्वेस्ट करेंगे, और जब आप सत्ता में आएंगे तब वो कुछ ऐसी चीजें आपसे मंगवा लेंगे या फिर करवा देंगे कि वो पांच करोड़ जो है ना वो पचास करोड़ उनके हो जाए। And number three of course is black money. देखिए ये सारी चीजें जो हैं वो black money हम कहते हैं कि इसमें जनरेट होती है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब तक रियल एस्टेट जो है, रियल एस्टेट ये जब तक क्लीन नहीं होगा तब तक I would say कि नहीं, जब तक पॉलिटिक्स जो है उसमें black money का इस्तेमाल होता रहेगा तब तक आप दुनिया की कितनी भी अच्छी स्कीम्स, कितनी भी अच्छी सरकार, कितनी भी अच्छी नई you know recruitment करके नए डिपार्टमेंट्स बना ले, ये चीजों में फर्क नहीं पड़ेगा। पॉलिटिकल फंडिंग जब तक ट्रांसपेरेंट और क्लीन नहीं होगी तब तक हमारे देश में ब्लैक इकोनॉमी जो है वो चलती ही रहेगी। Supreme Court of India ने ये तीन पिलर्स आपने समझ लिए ना। अब बात करते हैं लेटेस्ट न्यूज के बारे में। फिफ्टींथ फरवरी 2024 की बात है। Supreme Court of India ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया, यूनैनिमस वर्डिक्ट है ये। जो बेंच में बैठे हुए जजेस हैं, सारे के सारे जजेस जो हैं, उन्होंने ये कहा कि ये Electoral Bonds scheme जो है ये बराबर नहीं है, और Electoral Bonds scheme को सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया है, इसको कैंसिल कर दिया है, राइट। Supreme Court ने जो रीजन दिया है वो ये है कि Article 19 जो है उसमें राइट टू information जो है उसको वायोलेट करती है ये Electoral Bonds scheme. और ये जो Electoral Bonds scheme है उसमें क्या होता है कि पॉलिटिकल पार्टी को एनोनिमस पैसे मिलते हैं, कंट्रीब्यूशन मिलता है। कौन पैसे दे रहा है पता ही नहीं है। तो ये जो एनोनिमस डोनेशन मिल रहा है, ये जो कंट्रीब्यूशन मिल रहा है, तो लोगों को पता नहीं रहता है कि जो कैंडिडेट है वो क्लीन है, क्लीन नहीं है। और ये चीज की वजह से लोगों को राइट information नहीं मिलती है, तो इसकी वजह से ये Article 19 जो है उसका वायोलेशन होता है। And that is the reason कि Supreme Court ने Electoral Bond scheme को स्ट्रक डाउन कर दिया है। मैंने बताया था ना आपको कि it's going to be an in depth analysis. तो चलिए सबसे पहले तो हम देखते हैं कि जो फॉल्ट्स हैं इस पर्टिकुलर स्कीम में। Supreme Court की जो बेंच है, जैसे मैंने आपको बताया कि इसको स्ट्रक डाउन किया है, पिटिशंस फ़ाइल किए गए थे, Electoral Bonds scheme को चैलेंज किया गया, कुछ एनजीओ जैसे कि कॉमन कोज ने इसको चैलेंज किया, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने इसको चेंज किया। ये दो एनजीओ हैं और एक political party Communist Party of India Marxist, इसने भी Electoral Bonds scheme को चैलेंज किया था। अब उन्होंने ये क्वेश्चन किया कि ये जो सिलेक्टिव एनोनिमिटी है और कॉन्फिडेंशियलिटी जो है, this is not digestible, means ये समझ में नहीं आता है कि भाई ये एक सिलेक्टिव एनोनिमिटी क्रिएट होती है, कॉन्फिडेंशियलिटी जो है वो क्रिएट होती है, डोनर्स का नाम जो है वो पता नहीं है, तो ये चीज जो है वो बराबर नहीं है। Supreme Court ने भी ये कहा है कि Electoral Bonds जो है इसकी वजह से इंफॉर्मेशन ब्लैक होल क्रिएट हुआ है। ये जो सिलेक्टिव कॉन्फिडेंशियलिटी है ना, इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि ये जो आपको Electoral Bonds खरीदने हैं तो you have to go to State Bank of India. यही एक बैंक है जिससे आप Electoral Bonds को खरीद सकते हैं। और कब आप खरीद सकते हैं इसकी डेट जो है वो भी सरकार के द्वारा इश्यू की जाती है। उसी ये कुछ एक ऐसे विंडोज क्रिएट किए जाते हैं, विंडोज इन द सेंस कि let's say fifteenth February से लेकर थर्टी ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर वाला फरवरी है ना उसमें ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन्थ भी है, राइट, तो ये लीप ईयर है। तो फिफ्टीन से लेकर let's say twenty nine, एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो ये एक विंडो रखा गया, तो ये दिनों के अंदर आप जाकर एसबीआई की ब्रांच जो है, कुछ ऐसी ब्रांचेस हैं वहां पर जाकर आप Electoral Bonds जो है वो खरीद सकते हैं। अब क्योंकि आप एसबीआई से ही खरीद रहे हैं या फिर एसबीआई की जगह पर कोई भी अगर बैंक होती let's say, तो बैंक जो होती है तो उनको कौन रेगुलेट करता है हमारे देश में? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो at the end of the day government of India के पास सारा एक्सेस जो है वो मिल जाएगा। तो बेसिकली एसबीआई के पास जो डेटा है ना, ये डेटा रूलिंग पार्टी को मिल जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पता चल जाएगा कि भाई किसके अकाउंट में कितने पैसों से किस पॉलिटिकल पार्टी को फंड प्रोवाइड किया गया। लेकिन Opposition पार्टी जो है उनको कभी भी इस चीज के बारे में पता ही नहीं चलेगा। This is a fact to be honest. इस चीज को कहते हैं सिलेक्टिव कॉन्फिडेंशियलिटी। ये चीज जो है वो क्रिएट हो रही है in this electoral bond scheme कि सरकार को पता है लेकिन Opposition पार्टी को पता नहीं रहता है और हमें भी एज ए सिटीजन्स पता नहीं रहता है। Donors may not necessarily be the purchaser. Supreme Court ने भी ये बताया कि ऐसा नहीं है कि जो डोनर्स हैं उन्होंने ही ये चीजों को परचेस किया हो, ये Electoral Bonds को परचेस किया हो। कई जगहों पर यह होता है जो कॉर्पोरेट्स है ना वो क्या करते हैं, अपने लोगों को कहते हैं कि भाई आप जाइए इस बैंक में जाइए और वहां पर जाकर इतने पैसों के बॉन्ड्स खरीदिए और ये बॉन्ड्स जो है वो वापस आकर हमें दे दीजिए। और रियलिटी में ये पैसे जो मीन्स ये पूरा फंडिंग जो है वो किसने किया है, एक कॉर्पोरेट हाउस ने किया है। एक कंपनी जो है वो अगर let's say X Y Z party को पैसे देना चाहती है तो अपना नाम अगर नहीं ऐड करवाना चाहती तो इस प्रकार की चीजें भी इसमें होती हैं।
तो black money को लॉन्डर करने के लिए, राइट, लॉन्ड्रिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार की भी चीजें चल रही हैं। अब Electoral Bonds जो है उसके साथ जुड़े हुए कुछ बेसिक फैक्ट्स को देख लेते हैं। I am sure आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी ये चीजों को जानना भी इंपॉर्टेंट है। फाइनेंस एक्ट 2017 के तहत ये Electoral Bonds scheme जो है उसको हमारे देश में इंट्रोड्यूस किया गया और दूसरी जो एक्ट्स हैं उनमें भी अमेंडमेंट्स क्रिएट किए गए, जैसे कि आरबीआई एक्ट में कुछ चेंजेस किए गए, कंपनीज एक्ट में, इनकम टैक्स एक्ट में, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में और फॉरेन कॉन्ट्रीब्यूशंस रेगुलेशंस एक्ट में भी अमेंडमेंट्स जो हैं वो किए गए ताकि Electoral Bonds जो हैं उनको खरीदा जा सके और इसका इस्तेमाल किया जा सके। ये जो स्कीम है इसने डोनर जो है, it allowed a donor to buy an electoral bond at specified banks and branches, जो मैंने आपको बताया। और आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक मोड्स ऑफ पेमेंट से आप इसको कर सकते हैं और नो योर कस्टमर फॉर्मेलिटीज जो हैं वो कंप्लीट हैं तभी आप इसको खरीद सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि रूलिंग पार्टी बैंक को अगर पता है, that means कि रूलिंग पार्टी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी पता चल जाएगा कि आपने कितने पैसे ऑपोजिशन वालों को दिए हैं, राइट। दूसरी चीज, जो पॉलिटिकल पार्टी डोनेशन रिसीव कर रही है उनको इलेक्शन कमीशन को कोई information देने की जरूरत नहीं है। आप बॉन्ड्स जो है वो एक हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख, एक करोड़ रुपए की खरीद सकते हैं। दूसरी जो एक इंटरेस्टिंग चीज मैं यहां पर ऐड करना चाहता हूं वो ये है, जब अरुण जेटली साहब ने हमारी पार्लियामेंट में जब बजट प्रेजेंट किया जा रहा था तो उस समय पर उन्होंने Electoral Bond scheme के बारे में बताया कि सरकार इस प्रकार की एक चीज लेकर आना चाहती है। पहले क्या था पता है? पहले ऐसा था कि अगर आप कैश पैसे देना चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टी को तो आप बीस हजार से ज्यादा पैसे जो हैं कैश में नहीं दे सकते। पहला ऐसा था, बीस हजार से ज्यादा आप जाएंगे और कहेंगे कि भाई मुझे एक लाख रुपए जो है वो देने हैं, तो सारी चीजें रिसिप्ट्स और ये सारी चीजें बनानी पड़ेगी, राइट। लेकिन अगर आप उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए देते हैं तो कोई चीज नहीं है, आप कैश देकर चले आइए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो क्या पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, क्या हम और पॉलिटिकल पार्टीज, क्या ये पूरी सिस्टम बेवकूफ है? ऑफ कोर्स नहीं। पॉलिटिकल पार्टीज को आप जाकर एक लाख रुपए देंगे तो वो क्या ऐसा कहेंगे कि भाई Prashant Mavani नाम के एक कंट्रीब्यूटर आए थे, हमारे सपोर्टर आए थे और उन्होंने एक लाख दिया? नहीं, वो कहेंगे कि उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए आ, आ जाए अभी दस बजे, दस बजकर एक मिनट में कोई आकर फिर से उन्नीस हजार रुपए देकर गया है कोई और, you know, तो that's how they will break it down. तो ये कैश ही यूज होगा, मींस कैश के तौर पर ही लिया जाएगा। और अरुण जेटली साहब ने यह ऐलान किया कि ये बीस हजार रुपए जो है ना, इससे क्या होता है कि लोग जो हैं वो बहुत बड़ी मात्रा में कैश देकर जाते हैं, तो अब इसको कट डाउन करके दो हजार रुपए, दो हजार से ज्यादा अगर आप दे रहे हैं तो फिर आपको मींस लीगल मींस आप कैश में नहीं दे सकते, आपको चेक या फिर ट्रांसफर करने पड़ेंगे। तो फिर अगेन एक लाख रुपए मैं देकर जाऊँगा I will say कि हर एक दो दो सेकंड के अंदर कोई ना कोई आकर दो दो हज़ार रुपए देकर जा रहा है तो एक मिनट के अंदर हमारे पास एक लाख से ज़्यादा रुपए आ गए। सी मीन्स we all know कि इस प्रकार की चीज़ें जो है वो कभी काम ही नहीं करेगी। एंड we all know कि कितने सारे कैश पैसों का इस्तेमाल जो है वो इलेक्शन के दौरान डे टू डे पार्टी के रनिंग में किया जाता है राइट अब Supreme Court में जो आर्ग्यूमेंट्स हुई है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता, आप समझ लीजिए कि हमारे जो सरकार है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया उनके जूनियर एडवोकेट जो हैं, सीनियर एडवोकेट आप अटॉर्नी जनरल को कह दीजिए, जूनियर एडवोकेट सॉलिसिटर जनरल को मान लीजिए। टेक्निकली जो भी चीज़ें हैं मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, कॉमन सेंस में तो यही चीज़ है। तो उनका कहना यह है कि अगर Electoral Bonds scheme को हटाया गया तो जो पॉलिटिकल फंडिंग की सिस्टम है ना, वो 2017 के समय और उससे पहले की जो सिस्टम थी वही सिस्टम आ जाएगी। मैं तो कहता हूँ आज भी जो सिस्टम चल रही है उसमें कोई इतना कोई क्लीनलीनेस नहीं आई है। इलेक्टोरल Electoral Bonds की वजह से इतना कोई बड़ा चेंज नहीं आया है। इनफैक्ट Electoral Bonds ने कुछ ऐसी गलत चीजें भी की है जो पहले नहीं हुआ करती थी। तो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता इस प्रकार की एक्सक्यूजेस दे रहे हैं। Supreme Court ने कहा कि देखिए, हम Electoral Bonds को स्ट्रक डाउन कर रहे हैं, हम सरकार को नहीं रोक रहे हैं। आप चाहे तो एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, लेकर आइए एक और अच्छी ट्रांसपेरेंट स्कीम। और जब Electoral Bond scheme को इंट्रोड्यूस किया गया दोस्तों, उस समय पर बड़े बड़े एक्सपर्ट्स जो हैं, फॉर एग्जांपल हमारे एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, chief election commissioner S Y Qureshi साहब, तो उनका आर्टिकल भी इंडियन एक्सप्रेस में उस समय पर आया था और मैंने पढ़ा था और वहां कहा था कि भाई उनकी आर्ग्यूमेंट ये थी कि आप ऐसा मत कीजिए कि Electoral Bond schemes और ये सारी चीजें जो हैं this will not work. आप डायरेक्टली ऐसा कर दीजिए कि सरकार जो है राइट वो पैसे दे हर एक पॉलिटिकल पार्टी को, राइट, और ये सारे पैसे जो हैं इनका इस्तेमाल आपके कैंपेन में और उस चीजों में किया जाए। इसी के साथ सारी पॉलिटिकल पार्टीज को सरकार की तरफ से थोड़े बहुत पैसे मिलते हैं, थोड़ी बहुत मदद मिलती है, तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो आरटीआई के तहत आनी चाहिए। लेकिन जब आरटीआई के तहत पॉलिटिकल पार्टीज को लेने की बात आती है ना, तो बीजेपी, कांग्रेस, जितनी भी पार्टीज हैं जो एक दूसरे की दुश्मन हम मानते हैं, चाहे रूलिंग पार्टी हो चाहे Opposition पार्टी हो, मुझे एक भी पार्टी याद नहीं है जिस पार्टी ने इसका विरोध मीन्स इसका सपोर्ट किया हो। सारी पार्टीज ने मिलकर जब पॉलिटिकल पार्टीज को आरटीआई के तहत लाने की बात आई ना, तो सारी पार्टीज ने इसका विरोध किया था। ममता बनर्जी और बीजेपी के लोग जो है वो एक साथ हो गए थे, कांग्रेस, राहुल गांधी और मोदी साहब की टीम जो है वो एक हो गई थी। तो जब अपने पर आरटीआई की बात आती है तो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो एक हो जाती है। ये सारी चीजें जो है ना वो समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर एवरी सिटीजन। यहां पर किसी एक पार्टी की बात नहीं है, सारी पार्टीज जो हैं वो एक हो जाती है जब ऐसी बात आती है तो।
तो उस समय पर बहुत सारे ऐसे भी आर्टिकल्स आए थे, बहुत सारे ऐसे भी एनालिसिस आए थे और उसमें काफ़ी सारी लॉजिकल चीज़ें भी लिखी गई थी। और ऐसा नहीं है कि आइडियाज़ और अच्छी सिस्टम हमारे पास नहीं है। ये चीज़ें इसलिए चलाई जाती हैं क्योंकि ये तीन चीज़ें जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई ना, उसका एक बहुत बड़ा कनेक्शन ये हमारे फाइनेंशियल और पॉलिटिकल कल्चर के ये तीन जो पिलर्स मैंने आपको बताया, उनके साथ इसका कनेक्शन इसलिए सरकार जो है इसको चेंज नहीं करना चाहती। Supreme Court जो है उसने क्या कहा? At least the earlier scheme allowed disclosure of donations to shareholders and put a cap on the quantum of donations to a certain percentage of profits. पहले क्या होता था कि कोई कंपनी जो है ना तो वो कंपनी अगर political donation दे रही है तो आपको शेयर होल्डर्स को भी इन्फॉर्म करना है। दूसरी चीज़ कि एक डोनेशन देने की एक लिमिट हुआ करती थी। अब क्या हुआ है, ऐसी कोई लिमिट नहीं है। आप Electoral Bonds जितना मीन्स मीन्स आप अगर कर्ज में हैं तो क्या आप दान पुण्य करेंगे? जस्ट बहुत ही एक लॉजिकल क्वेश्चन है। मैं आपको अगर किसी मीन्स आपके ऊपर दस लाख रुपए का कर्ज है और आप किसी मंदिर में जाकर आपने एक लाख रुपए का डोनेशन दे दिया, ऐसा होगा कभी कि आप फाइनेंशियली घिरे हुए हैं, आपकी सिचुएशन खराब है और आप जाकर किसी को पैसे दे रहे हैं? नहीं, it's not logical. इंसान ऐसे डिसीजंस नहीं लेते हैं। तो companies जो है वो ऐसे डिसीजंस कैसे ले सकती हैं कि बहुत सारी companies जो घाटे में चल रही हैं वो ऑलरेडी लॉस में है, उनकी बुक्स में ये दिखाया जा रहा है कि we are making huge amount of loss, लेकिन हर साल बहुत बड़ी बड़ी अमाउंट में Electoral Bonds खरीद खरीद कर पार्टीज को दिए जाते हैं, political funding provide की जाती है। तो ये सारी चीजें क्या है, शेल companies खड़ी करके ये सारे पैसे जो है उनको लॉन्ड्रिंग करने का काम जो है वो चल रहा है। और इसीलिए Supreme Court ने कहा कि ये पूरा एक information का ब्लैक होल जो है वो क्रिएट हुआ है। प्रशांत भूषण जो ऑफकोर्स ये जो पेटिशनर्स हैं तो उनके साथ थे, तो मैंने से उनके साथ I mean to से कि उनके वकील हैं जिन्होंने Electoral Bonds scheme का विरोध किया है, उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं प्रशांत भूषण। तो उन्होंने ये कहा है कि ये anonymous donation जो है उसकी वजह से क्या हुआ कि आपने इस चीज को लीगलाइज कर दिया है कि आप अनलिमिटेड मीन्स जो एनोनोमियस कहते हैं हम, यानी कि पता नहीं है कि बहुत ही सीक्रेट डोनेशन जो है, तो ये आपने अनलिमिटेड इसको कर दिया, आप कितने भी पैसे देना चाहते हैं it's okay. फिर इलीगल मनी बहुत ही कन्वीनियंटली इस इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से बहुत ही कन्वीनियंटली बहुत ही इजीली आप जो काला धन है ना उसका इस्तेमाल political funding के लिए कर सकते हैं। और उन्होंने ये भी आर्ग्यूमेंट दी कि देखिए फंडामेंटल राइट रहता है सभी का कि वो जो कैंडिडेट है, जो रिप्रेजेंटेटिव है, तो उनको मीन्स लोगों को पता होना चाहिए कि उनका रिप्रेजेंटेटिव जो है वो कैस, किस बैकग्राउंड से आ रहा है, क्लीन है क्लीन नहीं है, थिंग्स लाइक that. लेकिन जब पैसे इस प्रकार से मिलते हैं तो लोगों को राइट चेहरा पता नहीं चलता है। हर जगह पर वो जो चेहरा है, वो जो आपका रिप्रेजेंटेटिव है, वो आपको देखने को मिलता है। मैंने ऐसे हर जगह पर I mean to से कि आपके सिटी के बड़े बड़े होर्डिंग्स में वहां पर हैं, आपके शॉर्ट्स और रील्स में वो आपको देखने को मिल रहे हैं, ट्विटर पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, राइट, डिजिटल लेवल पर और जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है हर एक जगह पर की जाती है, राइट। और अच्छी अच्छी चीजें, बड़ी बड़ी चीजें दिखाई जाती है, तो लोगों के अंदर ये एक भ्रम पैदा होता है कि नहीं ये कैंडिडेट जो है ना हमारा लोकल, यही बेस्ट है। अब ये चेहरा इसलिए इतना ज्यादा फेमस हो गया या फिर शॉर्ट टाइम के लिए इतना इन्फ्लुएंस क्रिएट कर पाया क्योंकि उसके पास इतना फंड है कि बड़ी बड़ी एड एजेंसी जो हैं उसको वो रिक्रूट करते हैं ये सारी चीजों के लिए।
सो, ये लेवल प्लेइंग फ़ील्ड जो है वो डिस्टोर्ट हो जाती है। रूलिंग पार्टी जो है वो स्ट्रोंगर और स्ट्रोंगर बनती जाती है और Opposition पार्टी जो है वो वीकर और वीकर बनती जाती है। ऐसा प्रशांत भूषण साहब की आर्ग्यूमेंट रही। आर वेंकटरामणी ये हमारे एजी हैं अटॉर्नी जनरल सीनियर आप वकील समझ लीजिए गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया के। उनका कहना यह है the right to know the source of these funds does not come under the fundamental rights guaranteed by the constitution उनका कहना यह है कि भाई ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो फंडामेंटल राइट्स है ना तो right to know the sources of this funds जो है, ये चीज़ इसके तहत नहीं आती है। उन्होंने ये भी कहा कि देखिए, ये पॉलिसी का जो डोमेन है ना, उसमें कोर्ट इंटरफियर करेगी this is not right कि Electoral Bonds को रेगुलेट करने के लिए कोर्ट इसमें एंटर कर रही है, कोर्ट इसमें चेंजेस करवा रही है स्ट्रक डाउन कर रही है तो इससे फ़ायदा नहीं होगा। उनका कहना यह है कि ये कॉन्फिडेंशियलिटी जो है, उससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। उनका कहना यह है कि ये क्लीन मनी जो है, वो पॉलिटिक्स में आई है because of this electoral bonds उनका कहना यह है कि इससे टैक्स ऑब्लिगेशंस जो हैं उनको लोग अबाइड कर रहे हैं और उनका कहना यह भी है कि it does not fall fall on any existing rights जो एग्जिस्टिंग राइट्स है ना तो उसके साथ कोई भी ऐसा धोखा या फिर ऐसी कोई गलत चीज़ जो है वो Electoral Bonds scheme से नहीं हो रही है। लेकिन दोस्तों रियलिटी ये है कि इसमें इतने सारे फ्लॉज हैं Electoral Bonds में कि Supreme Court ने इसको स्ट्रक डाउन कर दिया है। तो मेरा तो पर्सनल ओपिनियन यही है कि बहुत अच्छा हुआ। We have to find another clean system ये सिस्टम जो है it is not clean it is not रामबाण इलाज राइट बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं जिनके माध्यम से ये सिस्टम को क्लीन किया जा सकता है, लेकिन क्या ऐसा होगा? अभी तो नहीं। उसके पीछे रीजन पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं है, हम ही हैं। सोचिएगा इसके बारे में। डियर फ्रेंड्स मैंने कोर्स डिज़ाइन किया है, इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप प्रोग्राम। ये प्रोग्राम, ये कोर्स जो है, ये आप Study Glows के मोबाइल ऐप पर से खरीद सकते हैं। बहुत अच्छा डिस्काउंट भी चल रहा है इस पर। एंड डियर फ्रेंड्स ये जो लिमिटलेस लीडरशिप प्रोग्राम है ना, उसके बेनिफिट्स बहुत सारे स्टूडेंट्स को मिले भी हैं। उनकी टेस्टिमोनीज भी आई है, उन्होंने रिप्लाई कर करके चीज़ों को हमें बताया है, उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया है कि ये कोर्स के माध्यम से उनके जीवन के अंदर एक नया सूर्योदय हुआ है, लीडरशिप का एक नया सूर्योदय हुआ है। और लीडरशिप एक ऐसी क्वालिटी है, एक ऐसी स्किल है जिसके माध्यम से हम हमारे जीवन के सारे सपनों को, सारे गोल्स को अचीव कर सकते हैं और जीवन में आने वाले चैलेंजेस को और मैच्योरली हैंडल भी कर सकते हैं। You can check out my YouTube channel, Curiously Education, and you can get in touch with me via these social media handles. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.